नई transfer posting पॉलिसी को देखते हुए देखिए, कई सारे शिक्षकों में आक्रोश है। ऐसे में छह लाख से ऊपर शिक्षकों के द्वारा आंदोलन करने को लेकर तैयारी की जा रही है। इस वक्त की बड़ी खबर बिहार के शिक्षकों से जुड़ी सामने निकल के आ रही है, जो आपको हम बताने जा रहे हैं। ऐसे में यह खबर जो है आंदोलन से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। बता दें आपको कि जिस तरीके से खबरें आ इसको देखते हुए बिहार में हाल ही में लाई गई शिक्षकों की नई transfer और posting नीति के खिलाफ राज्य भर के शिक्षक जो है आक्रोशित है। सबसे ज्यादा जो विवाद है कहीं ना कहीं लगातार कई सारे शिक्षकों के द्वारा transfer को देखते हुए देखने को मिल रहा है। ऐसे में जिसके तहत पाँच साल की सेवा पूरी करने के बाद शिक्षकों का अनिवार्य रूप से तबादला किया जाएगा। शिक्षकों के संगठन इस नीति का शुरू से ही विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं और इसका विरोध जो है कई तरह के वीडियो के माध्यम से देखने को मिल रहा है। ऐसे में लगातार जो शिक्षक है वो कहीं ना कहीं इसको लेकर यह साफ कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हम आर पार की स्थिति में रहेंगे और ऐसे में इसको लेकर आंदोलन भी करेंगे। ऐसे में जिसके तहत पांच साल की सेवा पूरी करने के बाद शिक्षकों का अनिवार्य रूप से तबादला किया जाएगा। शिक्षकों के संगठन इस नीति का शुरू से ही विरोध कर रहे हैं और अब आंदोलन की तैयारी में लगातार शिक्षक संगठन देखने को मिल रहा है। शिक्षकों की मांग क्या है, लगातार यह बिहार में सवाल उठ रहा है। ऐसे में बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ की हालिया बैठक में सरकार से नीति में संशोधन की मांग की गई। संघ का कहना है कि नई transfer posting पॉलिसी जो है लाई जो गई है, इसको देखते हुए इसमें संशोधन की जाए। ऐसे में संघ का कहना है कि नई transfer posting पॉलिसी नीति के अनिवार्य स्थानांतरण सहित ऐसे कई जो नियम हैं इसको देखते हुए जिन्हें वापस लिया जाए। ऐसे में देखा जाए तो स्थानांतरण सहित ऐसे कई नियम जो हैं उसको लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। संघ का कहना है कि आज़ादी के बाद से ही शिक्षकों का ऐच्छिक transfer का प्रावधान रहा है, लेकिन अब उसे कहीं ना कहीं अनिवार्य कर दिया गया है, यह उचित नहीं है। ऐसे में साथ ही ई शिक्षा कोष ऐप के माध्यम से शिक्षकों की उपस्थिति दर्ज करने की अनिवार्यता को खत्म किया जाए, इस तरीके की मांगे भी शिक्षक संघ के द्वारा की जा रही है। अन्य प्रमुख मांगों में प्रखंड स्तर पर कार्यरत नियोजित शिक्षकों के वेतन विसंगतियों का निपटारा और अनुकंपा के आधार पर शिक्षकों की आश्रितों की पूर्व वेतनमान पर नियुक्ति शामिल है। ऐसे में आंदोलन की चेतावनी लगातार बिहार राज्य के तमाम शिक्षक दे रहे हैं। बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ के महासचिव हैं मनोज कुमार ने चेतावनी दी है कि अगर सरकार जल्द से जल्द शिक्षकों की मांग पर विचार नहीं करती है तो राज्यव्यापी आंदोलन किया जाएगा। संघ के अधिकारियों ने निर्णय लिया है कि जिस तरीके से आंदोलन की जो रूपरेखा है तैयार की जा रही है और जल्द ही सभी जिलों के पदाधिकारियों से बातचीत कर इसे अंतिम रूप दिया जाएगा। विधानसभा घेराव की भी बातें सामने निकल के आ रही है। शिक्षक संघ बिहार के प्रदेश केशव कुमार ने स्पष्ट किया है कि जिस तरीके से transfer posting की नई नीति में कई खामियां हैं जो शिक्षकों के हित में नहीं है। उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से अगर सरकार उनकी मांगों पर ध्यान नहीं देती है तो अगले विधानसभा सत्र के दौरान शिक्षक पटना की सड़कों पर उतरेंगे और घेराव करेंगे। केशव ने यह भी कहा है कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं की जाती है, नहीं होती है, तो शिक्षक जो है पीछे नहीं हटेंगे। इस नई नीति के कारण शिक्षा व्यवस्था पर भी गहरा असर पड़ सकता है और ऐसे में शिक्षकों का कहना है कि बिना शिक्षक संघों से बात किए सरकार नई नीति लाई जो है, इसको देखते हुए शिक्षकों के हित में नहीं है, उसे जल्द से जल्द कहीं ना कहीं देखा जाए तो हटाया जाए। ऐसे में इसके तहत जो है उनका काम प्रभावित हो रहा है, जिससे वे मानसिक रूप से परेशान हो रहे हैं। सरकार और शिक्षकों के बीच इस मुद्दे को लेकर अभी तक कोई समझौता नहीं हो पाया है, लेकिन आंदोलन की आहट ने सरकार के लिए चुनौती पैदा कर दी है। बिहार में शिक्षा जगत पर उठे इस आक्रोश को किस तरह हल किया जाएगा, किस तरह इसको हल किया जाता है, यह देखने वाली बात होगी, क्योंकि शिक्षकों के आंदोलन से शिक्षा व्यवस्था बुरी तरह प्रभावित हो सकता है और ऐसे में छात्रों का जो पढ़ाई है वो कहीं ना कहीं बाधित हो सकता है। इसको देखते हुए अब जाकर शिक्षा मंत्री सुनील कुमार हो या फिर एसीएसएस सिद्धार्थ हो या फिर तमाम वो नेता मंत्री हो, क्या कुछ करते हैं देखने वाली बात होगी। सब शिक्षकों की निगाहें जो है सरकार के फैसले पर है। स्थानांतरण पदस्थापन पॉलिसी को देखते हुए बवाल सा जारी है और ऐसे में शिक्षक संघों ने यह ऐलान कर दिया है कि आर पार के हम स्थिति में हैं और आंदोलन हम करेंगे अगर इसमें जल्द से जल्द सुधार नहीं किया जाता है तो। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। कैमरे हमारे सहयोगी विकास हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।